मैं अशोक कुमार, स्वागत है आपका True Media चैनल में। गुजरात के मोरबी में हुए पुल हादसे में अब तक 130 लोगों की मौतों की पुष्टि हो गई है। मृतकों में राजकोट से BJP सांसद मोहन भाई कुंदरिया के परिवार के लोग भी शामिल हैं। उनके परिवार के 12 सदस्यों ने दर्दनाक हादसे में अपनी जान गंवा दी है। कुंदरिया ने कहा कि उनके परिवार के 12 पीड़ितों में 5 बच्चे, 4 महिलाएं और 3 पुरुष शामिल हैं, जो उनके बड़े भाई के सभी करीबी रिश्तेदार हैं। उन्होंने कहा कि हादसे के लिए जिम्मेदार लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। कुंदरिया ने कहा कि मेरे बड़े भाई के साले की 4 बेटियां, उनमें से 3 के पति और 5 बच्चे हादसे में मारे गए हैं। वे टंकारा तालुका के विभिन्न गांवों के थे और मोरबी में बस गए थे। रविवार होने के कारण वे घूमने गए थे, जहां त्रासदी हुई थी। मैं घटना के आधे घंटे बाद वहां पहुंचा। कल से ही बचाव कार्य में मदद कर रहा हूं। हम घटना के लिए जिम्मेदार लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करेंगे। पुल गिरने की घटना के बाद गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल मोरबी में डेरा डाले हुए हैं। बता दें कि गुजरात के मोरबी में पुल गिरने से 130 लोगों की मौत के एक दिन बाद पुल की मरम्मत करने वाली कंपनी ओरेवा के 2 अधिकारियों सहित 9 लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तारी की पुष्टि राजकोट रेंज के आईजी अशोक यादव ने की है। उनका कहना है कि सभी आरोपियों की कोविड जांच के बाद गिरफ्तार कर लिया गया है। सूत्रों का कहना है कि वो ओरेवा के मध्य स्तर के कर्मचारी हैं। जानकारी यह भी है कि कंपनी के वरिष्ठ अधिकारी पुल त्रासदी के बाद लापता हैं। आपको क्या लगता है कि किसकी गलती से किस तरह से ये पुल की त्रासदी हुई है? अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।